सरकार जो योजना बनाती है जिसके लिए बनाती है जिस काम के लिए बनाती है वो सही समय पर बिना किसी परेशानियों के वो योजना उस तक पहुँचे अगर प्रधान मत्री आवाश योजना है तो जिसकी जुगी है जोपड़ी है कच्चा घर है उसका घर बनना चाहिए और इसलिए उसको सरकार के चक्कर काटने की जरूत नहीं है सरकार को सामने से जाकर के काम करना चाहिए और जब से आपने मुझे काम दिया है तो अब तक करीब चार करोड परिवारों को पक्का घर मिल चुका है लेकिन अभी भी खबर मिलते हैं वहां को रह गया है उस गाव में वह रह गया है तो हमने ताय किया कि भाई फिर से हम एक बार देश भर में जाएं जो सरकार की योजना है जिनको मिला है उनसे सुने कि पर क्या क्या मिला कैसे मिला प्राप्त करने में कोई कठिनाई तो नहीं हुई कि कोई रिश्वत तो नहीं देनी पड़ी जितना तय था उतना मिला कि कम मिला एक बार जाएंगे तो इसका हिसाब किताब भी हो जाएगा तो यह विक्सीद भारत संकल पर यात्रा जो है ना वह एक पकारते मेरी भी कसोटी है मेरी एक्जामिनेशन है कि मैंने जो कहा था और जो मैं काम कर रहा था मैं आपके मुझ से सुनना चाहता था और देश भर से सुनना चाहता हुआ कि जैसा मैंने चाहा था वैसा हुआ है कि नहीं हुआ है जिसके लिए होना चाहिए था उसके लिए हुआ है कि नहीं हुआ है जो काम होना चाहिए तो हुआ कि नहीं हुआ है अब मैं अभी कुछ साथियों को मिला जिनोंने आईश्मान काड का फाइदा उठा करके गंबीर से बंग गंबीर बिमारियों का इलाज करवाया है उन्होंने एक्सिडेंट हो गया हाथ पर तूट गए तो अस्पताल में जाकर गए मैंने उनको पूछा तो कह रहा है तो इतना खर्चा हम तो कहां से करते जील लेते ऐसे ही लेकिन जब आईश्मान काड आया तो हिम्मत आ गई आपरेशन करवा दिया अब सरीर काम कर रहा है अब उससे मुझे तो आशिरवाद मिलता ही है लेकिन जो सरकार में बाबू लोग है न अपसर लोग हैं जो फाइल पर तो योजना को आगे बढ़ाते हैं अच्छी योजना भी बनाते हैं पैसे भी रमाना कर देते हैं लेकिन वहां उनका काम पूरा हो जाता है कि चलो वए 50 लोगों को मिलना था मिल गया सो लोगों को मिलना था मिल गया एक हजार गाओं में जाना था चला गया लेकिन जब वह ये बात सुनता है कि उसने कभी फाइल पे काम किया था उसके कारण काशी के फलाने महले के फलाने वेक्ति की जिंदगी बच गई तो वो जो अफसर होता है न उसका भी काम करने का उत्सा अने गुना बढ़ जाता है उसको संतोस मिलता है जब तक वो कागज पे काम करता है उसको लगता है मैं सरकारी काम कर रहा हूं लेकिन जब उस इसकाम का फायदा किसी को मिला है उसका जब उसको खुद देखता है तो उसको काम करने का उत्सा बढ़ जाता है और इसलिए मैंने देखा है कि विक्सीद भारत संकल ब्यात्रा जहां जहां गई है वहां पर सरकारी अप्सवरों पर इतना सकारात्मक प्रभाव हुआ है उनको अपने काम का संतोज होने लगा है अच्छा भाई यह योजना बनी मैंने तो फाइल बनाई थी लेकिन क्या एक गरीब विद्वा के घर में जीवन जोती विवा का पैसा पहुंच गया मुसीबत की एक सरकारी मुलाजिम को जब यह सुनता है तो उसको जीवन का एक नया संतोज मिलता है बहुत कम लोग हैं जो इसकी ताकत समझते हैं कि विख्षिद भारत संकल प्यात्रा से हो क्या रहा है जो बाबु लोग इस काम से जुड़े हैं जब सुनते हैं जब मैं भी यहां बैटा हूँ सुनता हूँ कि मोदी जी मुझे बहुत अच्छा लगा मेरे पती का स्वर्गवास हो गया तब अचानक मुझे खबर आई दोला तुम्हें मिल गया कोई बहन कहती हैं कि बच्चपन से ही हम तो दूमे में जिन्द की गुजारते थे गैस आ गया जिन्द की बदल गई उससे बड़ा जो सबसे बड़ी बात की बहन ने उसने कहां गरीब और अमीर का बेद मिट गया गरीबी हटाओं नारा देना एक बात है लेकिन एक गरीब कहता है कि मेरे घर में गैस का चुला आते ही गरीबी और अमेरीका बेद खतम हो गया जब हो कहता है कि मैं पक्के घर में रहने गया तो मेरा आत्मविश्वाज जितना बढ़ गया कि मेरे बच्चे सम्मान के साथ स्कूल कोलेज में अपने दोस्तों के सामने खड़े रहने लगे जोपड़ी में रहते थे बच्चे शनमीन की बैसुस करते दबे हुए रहते थे आत्मविश्वात नहीं था पक्का घर मिलते ही दिवारे नहीं पक्की छत नहीं जिन्दगी आत्मविश्वात से भर गई है अब वो दूर से मकान देखने से पता नहीं चलता है बैंक से टेक गया इसलिए पता नहीं चलता है जब उस लाभारती के मुझ से सुनते हैं न तब पता चलता है चलो भाई जीवन धन्य हो गया किसी की जिन्दगी में बढ़लाव आ गया अब मैं देख रहा है था हमारे गुपताजी बोलना बंदी नहीं कर रहे थे क्यों उनका मन इतना उस्षा से भर गया था कि इतनी योजनाओं का लाभ मिला सामने से किसे दो सजार रुपया बैंक से मिल जाए शावकार से भी पैसा लेने में दम उखड़ जाता है यह बैंक सामने से पैसा दे तब उसका विश्वाद बढ़ जाता है यह मेरा देश है यह बैंक मेरी है और मैं चाहता हूं हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को लगना चाहिए कि रेलवे मेरी है यह अस्पतान मेरी है यह अपसर यह अफिस मेरा है यह देश मेरा है यह भाव जब जगता है तो देश के लिए कुछ करने की इच्छा भी जग जाती है अर इसलिए यह जो प्रयास है न वह बीज भो रहा है यह बीज इस बात का भोड रहा है कि हमारे माँ-बाप को मुसीबते जेलनी पड़ी हमें भी जिन्दगी में मुसीबते जेलनी पड़ी लेकिन हमें अपने बच्चों को मुसीबत में जीने के लिए मजबूर नहीं करना है हम जो मुसीबतों से गुजरे कोई माबाप नहीं चाहता है कि उसके बच्चे भी उसी मसीबत से गुजरे लेकिन कोई माबाप नहीं चाहता हैं कि उसके बच्चे अश्शिक्षित रहें और जब यह योजनाओं के सारी जानकारिया उसको मिलती हैं तो उसको लगता है कि यही समय है है कि यही समय है हम भी कुछ करें और जब 140 करोड लोगों के मन में लगता है न यह समय है तो देश आगे बढ़के रहेगा आ कि देश को आजादी कैसे मिली हैं है सारीट भरत मता अधावन बने गाया था कोई पूत्ते देर क्यों मर रहे हो दलीदेश की आजादी के लिए कोई बुजूर्ग की सेवा करता था कोई पूत्ता था रहे क्या कर रहे हो भई नहीं पूले आजादी के लिए कर रहा हूं कोई खादी पहनता था क्यों कर रहे हैं आजादी के हिंदुस्तान का हर व्यक्ति कहने लगा कि मैं आजादी के लिए काम कर रहा हूं उपास करता हूं तो भी आजादी के लिए मेहनत करता हूं तो भी आजादी के लिए बच्चों को पढ़ाता हूं तो भी आजादी के लिए सफाई का काम करता हूं तो भी आजादी के लिए तकलीद चलाता हूं तो भी आजादी कि देश को खड़ा हुआ कि अगर हम इस समय कि एक सो चालीस करोर देश वासी इसी मिजाज से भर जाएं बस अब अब हमें देश को हमें आगे ले जाना है ऐसे नहीं रहना है हर एक की जुन्दी की बदल नहीं है हर एक की शक्ति का सम्मान होना चाहिए शक्ति का उप्योक होना चाहिए तो देश को आगे बढ़ाना चाहिए एक बार ये मन में ये बीज बोर है नाज अध्य 25 सान में तो ऐसा वटव्र ओप्रक्ष बनेगा दोजार प्रहतालीशमैं 2047 में विक्सित्भारत बन जाएगा और बच्चोंको फल मिलना शुरू हो geben कि वटवरुक्ष की साया आप ही के बच्चों को मिलने वाली है और इसलिए विच्षित भारत बनाने के लिए हर नागरी का मिजाज बनना चाहिए मन बनना चाहिए संकल्प बनना चाहिए और अगर मन बन जता है तो मंजील दूर नहीं होती है और यह विच्षित भारत संकल्प प्यात्रा यह एक प्रकार से देश का काम है यह किसी राजनितिक दल का काम दई है और मैं मानता हूं जो इस काम को करता है वो बहुत पवित्र काम करता है वो दूर से देख रहा है अखमार में पढ़ लाएं उसको समझना चाहिए कि मेरी गाड़ी छूट रही है मैं मोका छोड रहा हूं मैं भले देश का प्रधान मंत्री हूं लेकिन मेरा बड़ा उमंग है आज आपको बीचाने का मुझे बड़ा आनंद है कि मैं आज विक्सीच भारत संकल प्यात्रा का मैं हिस्सा बना मैं भी संतोष करूँगा गहां भई ये काम मैंने भी किया आप पर हर किसी को करना चाहिए अगले गाउं में जहां भी यात्रा जाने वाली हो शहर में जिस बॉड में जाने वाली हो भव्य स्वाकत होना चाहिए सब के सब लोग आने चाहिए हर किसी को सुनना चाहिए योजनाओं का लाब लेने के लिए आगे आना चाहिए और जिसको योजना का लाब मिला है उसने आत्म विश्वा के साथ इसको बताना चाहिए अच्छी बात बताने से भी अच्छाई का वाताउन परदा हो जाता है और इसलिए मैं चाहता हूँ कि विक्सित भारत यात्रा ये बहुत बड़ा सपना है बहुत बड़ा संकल्प है और अपने ही प्रयासों से इस संकल्प को हमने सिद्ध करना है कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि सबसे मिलने का मुझे मोका मिला आप से भी सुनने का मोका मिला लेकिन हम सब प्रयास करें इस यात्रा को और सभल करें और देश्वासियों के मन में भाव पैदा करें आत्मभिस्वास पैदा करें और हमने देखा है घर में भी जब पैसे नहीं होते हैं तकलीफ से गुजारा करते हैं तो कई काम नहीं कर पाते इच्छा हो तो भी नहीं कर मन करता है कि चलो बच्चों के अच्छा शर्ट ला करके दे दूँ नहीं ला सकते क्यों पैसे कम है जैसे घर में होता है न वैसे देश में होता है देश के पांस भी पैसे होने चाहिए पैसे होंगे तो हर नागरी की इच्छा पूरे करेगा हाद चार करोर गरीबों को घर मिल गया जो बच गये हैं उनको अभी आगे मोदी देने की गरंटी देता है कि जिनको आईश्वान कान मिल गया उसकी मुफंत में दवाई हो गई जिसको गैस की चुली की जुरुती सरकार सब्सेटी देकर के भी गैस का चुला दे रही है क्यों सरकार के पाद देने की तांकत आगा ना से 25 सान्वाइं तो यह मुस्यबतों का डामो निशान नहीं रहेगा निशान नहीं हें देगा हममसीबतों अ मुक्त हो जाएंगे ऑज और मुस्यबतों से मुक्ति का यह मार्ग है विशिद भारत का संगलप पूरा करणा और इसलिए मैं मेरे काश्री वास्चिकों को विश्वा दिलाता हूं कि आपके सेवक के नाते आपके सांसरत के नाते तो मैं काम करूंगा लेकिन आपने मुझे देश का काम दिया है उस मैं भी महादेव के आशिरवात से मैं कभी पीछे नहीं रहूंगा कि महादेव के हम सब पर कुपा बनी रहे और यह आत्रा हमारे काश्री व्यातों बहुत सफल होनी चाहिए कि डीली डाली नहीं कि कारिकम में जादा से एक परिवार का एक भी व्यक्तियसा नहों कि जो यात्रा में न गया हो जाए गंटा दो गंटा उस कारिकम में हिस्सा बने इसके लिए आप सब मदद कीजिए और विक्सित भारत के संकल्प को और मजबूत कीजिए आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी को आप सुन रहे थे प्रदान मंत्री